नमस्कार साथियों, Hindi Gyanshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे हिंदी के प्रमुख हस्ताक्षर विष्णु खरे जी के बारे में। यहाँ पर हम उनके जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचनाएँ तथा उनके द्वारा संपादित प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ तथा उनको दिए जाने वाले प्रमुख सम्मानों के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विष्णु खरे जी का जन्म 1940 ईस्वी में मध्य प्रदेश में हुआ था तथा इनकी मृत्यु 1918 ईस्वी में हुई। विष्णु खरे जी क्रिश्चियन कॉलेज में इंदौर से इन्होंने उन्नीस ईस्वी में अंग्रेजी साहित्य से एमए किया। उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस के मध्य ये दैनिक इंदौर समाचार पत्र के उप संपादक भी रहे। उन्नीस से लेकर 1975 के मध्य अवधि में ये मध्य प्रदेश तथा दिल्ली के महाविद्यालयों में अध्यापन कार्य से भी जुड़े रहे। इस बीच उन्नीस से लेकर उन्नीस में लघु पत्रिका व्यास का इन्होंने संपादन किया। विष्णु खरे जी ने लघु पत्रिका व्यास का संपादन किया था। तत्पश्चात 1967 तथा 84 के मध्य हिंदी साहित्य अकादमी के उप सचिव के पद पर ये आसीन रहे। उन्नीस में नवभारत टाइम्स में प्रभारी कार्यकारी संपादक के पद पर इन्होंने कार्य किया। इसके बीच इन्होंने लखनऊ संस्करण तथा रविवारीय नवभारत टाइम्स, जो कि हिंदी से प्रकाशित होता था, तथा अंग्रेजी के टाइम्स ऑफ इंडिया में भी इन्होंने संपादक के रूप में कार्य किया था। उन्नीस सौ तिरानवे में ये जयपुर नवभारत टाइम्स के संपादक रूप में भी रहे हैं। इसके बाद इन्होंने जवाहरलाल नेहरू स्मारक ग्रंथालय, संग्रहालय तथा पुस्तकालय दोनों में वरिष्ठ दो वर्षों तक इन्होंने वरिष्ठ अध्येता के रूप में कार्य किया तथा इसके पश्चात ये स्वतंत्र लेखन का कार्य कर रहे थे। विष्णु खरे जी के औपचारिक रूप से लेखन कार्य का जो शुरुआत या प्रारंभ माना जाता है 1965 ईस्वी से माना जाता है, जिसमें इनका जो प्रथम प्रकाशन है वो टी एस इलियट का अनुवाद मेरू प्रदेश एवं अन्य कविताएं, जो कि 1960 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, तथा इनका दूसरा काव्य संग्रह एक गैर रूमानी समय में 1970 में प्रकाशित हुआ। तीसरा काव्य संग्रह इनका खुद अपनी आंख से 1978 में तथा इनका चौथा काव्य संग्रह संग्रह सबकी आवाज के पर्दे में उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ। तत्पश्चात इनका पांचवा और छठा काव्य संस्करण पिछला बाकी और काल की अवधि में के दरमियान आदि प्रकाशित हुए। तो विष्णु खरे जी के कुल छह प्रकाश प्रकाशक है, प्रकाशन है जो प्रकाशित हुए हैं, जिसमें से मरु प्रदेश और अन्य कविताएं जो कि 1960 ईस्वी में लिखी गई, एक रुमा गैर रुमानी समय में 1970 में लिखी गई, खुद अपनी आंख से 1978 ईस्वी में लिखी गई, सबकी आवाज़ के पर्दे में उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में लिखी गई, और पिछला बाकी काल और अवधि के दरमियान, ये इनके कुल छः प्रकाशन हैं। इसके पश्चात इनकी एक समीक्षात्मक पुस्तक भी आई है जो कि उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। पुस्तक का नाम है आलोचना की पहली किताब। ये इनकी प्रमुख समीक्षात्मक पुस्तक मानी जाती है। इन्होंने विदेशी कविताओं का हिंदी तथा अंग्रेजी में अनुवाद किया है। इनको फिनलैंड के राष्ट्रीय सम्मान Knight of the Order of the White Rose से भी सम्मानित किया गया। यह एक प्रमुख लाइन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि विष्णु खरे जी को फिनलैंड में कौन सा सम्मान दिया गया, तो Knight of the Order of the White Rose से सम्मानित किया गया। इसके अलावा इनको रघुवीर सहाय सम्मान, शिखर सम्मान, हिंदी अकादमी दिल्ली का साहित्य सम्मान, मैथिली शरण गुप्त सम्मान भी मिल चुका है। इनकी कविताओं में विष्णु खरे जी की कविताओं का जो मुख्य प्रतिपाद्य विषय है वह है जड़ता और अमानवीय स्थितियों के विरुद्ध सशक्त नैतिक स्वर। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि विष्णु खरे की कविताओं का प्रतिपाद्य विषय क्या है, तो उनकी कविताओं का प्रतिपाद्य विषय है जड़ता और अमानवीय स्थितियों के विरुद्ध सशक्त नैतिक स्वर। यहाँ पर इनकी एक कविता है एक कम, जिसका हम सारांश देख लेते हैं। एक कम कविता के माध्यम से कवि ने स्वतंत्रता के बाद समा, भारतीय समाज में प्रचलित हो रहे जीवन शैली को रेखांकित किया है। आज़ादी हासिल करने के बाद सब कुछ वैसा नहीं रहा जैसी आज़ादी के सेनानियों ने कल्पना की थी। पूरे देश का या कहे आस्थावान, ईमानदार और संवेदनशील जनता का मोहभंग हो गया। परिणाम यह हुआ कि आपसी विश्वास, परस्पर भाईचारा और सामूहिकता के स्थान पर धोखाधड़ी, आपसी खींचतान ने ले लिया। नितांत स्वार्थता परक स्वार्थता परक का माहौल सा बन गया। कवि इस माहौल में स्वयं को असमर्थ पाते हुए ईमानदारों के प्रति अपनी स्वानुभूति स्पष्ट रूप से रखता है। कुछ न करने की स्थिति में न होने के बावजूद स्वयं को ऐसे लोगों के जीवन संघर्ष में बाधक नहीं बनना चाहता है, इसलिए वह कम से कम एक व्यवधान तो कम ही कर सकता है, जो कि वह करता है। यही कविता का संदेश है। इस कविता के माध्यम से कवि कहना चाह रहे हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात जितनी जितनी प्रगति या उन्नति या विकासशीलता हमारे भारत देश में होनी चाहिए थी उसके अनुरूप नहीं होती है। जहाँ एक व्यक्ति कुछ जो व्यक्ति हैं वह अधिक धनवान होते जा रहे थे, जबकि एक जो जनता जो भूखमरी, लाचारी और बेरोजगारी के दबाव में दबी हुई थी। अब पढ़ते हैं हम एक कम कविता। 1947 के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल, गतिशील होते देखा है कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे, एक चाय और दो रोटी के लिए, तो मैं जान लेता हूँ कि मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, एक ईमानदार औरत या एक ईमानदार बच्चा खड़ा है। मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूँ, कंगाल या कोढ़ी, या मैं भला चंगा हूँ और कम कामचोर और एक मामूली सा <clears throat> धोखेबाज। इस कविता में उन्होंने व्यंग्य शक्ति के व्यंग्य के रूप में कहा है कि एक भिखारी को जब वो देखते हैं तो अगर कोई भिखारी उनसे एक रुपया चाय या कुछ माँगता है तो दो रोटी या कुछ भी माँगता है तो वह उस गरीब को या उस भिखारी को ही ईमानदार मानते हैं, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने लूट खसोट कर धन एकत्रित कर लिया था, किंतु ये ऐसा वर्ग था जो कि धन इकट्ठा ना कर पाया। लेकिन पूरी तरह से तुम्हारे संकोच, लज्जा और परेशानी या गुस्से पर आश्रित, तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज तथा निराकांक्षी। मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं हूँ। मुझे कुछ न देकर या कुछ देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चित रह सकते हो। इस कविता में कवि कह रहा है कि 1947 के बाद जब भारत आज़ाद हुआ तो जैसे आशाएँ जो आज़ादी के समय लगा रखी थी वैसी लोगों की आशाएँ पूरी नहीं हुई। आज़ादी के पश्चात लोगों ने देखा कि कुछ लोग जो है वो भ्रष्ट तरीके से, अनैतिक हथकंडों से आत्मनिर्भर बनते ही जा रहे हैं। वे धनवान और अधिक धनवान बन जा रहे हैं, प्रगतिशील बनते जा रहे हैं। जहां आम आदमी तो आज भी गरीब है, स्वतंत्रता से पहले भी गरीब था। तब यह उन्होंने महसूस किया जाने लगा कि आज़ादी क्या वास्तव में इसके लिए थी, जैसी जनता ने चाही थी वैसी तो नहीं है, क्योंकि गरीब जनता और भी पीड़ित हो रही है, अमीर और भी अधिक अमीर बनते जा रहे हैं। आज की स्थिति में कोई आदमी, कोई औरत या कोई बच्चा किसी व्यक्ति के सामने पैसे, चाय या रोटी की भीख माँगता है, तब कवि उसे समझता है कि वह भीख ने भीख जो माँगता है वह ईमानदार व्यक्ति है, तभी तो वो बेईमानी से धन अर्जित न कर सका। भीख मांगने वाला लाचार है, गरीब है या रोगी तो प्रत्यक्ष रूप से ही दिखाई देता है, लेकिन अपनी स्थिति से वह आज के धनवानों को स्पष्ट रूप से संकेत देता है कि मैं स्वस्थ होने के बावजूद काम से जी चुराकर छोटा मोटा धोखा दे सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे सामने तुम पर आश्रित खड़ा हूँ। तुम्हारे हर संकोच, तुम्हारी हर लज्जा, तुम्हारी हर परेशानी को मैं और तुम्हारे हर गुस्से को मैं स्वाभाविक रूप से स्वीकार करता हूँ। तुम्हारे सामने बिल्कुल निर्लज निर, और नंगा और तुम्हारी आकांक्षाओं पर टिका हुआ हूँ। चाहे तुम चाहे तुम मेरा जो कुछ भी करो, मैंने अपने आप को तुम्हारी इस, इस जो स्पर्धा प्रतिस्पर्धा चल रही है उससे मैंने अपने आप को हटा लिया है। तुम लगातार विकास करते रहे हो और तुम्हारे समान धनवानों से स्पर्धा कर रहे हो। मुझसे कवि यहाँ कहता है कि मुझसे बड़े बड़े धोखे नहीं होते, अतः मैंने स्वयं को इस प्रतियोगिता से ही बाहर कर लिया है। अब तो मैं न तो धनवान बनने की तुमसे स्पर्धा कर सकता हूँ, न ही तुम्हारे अनैतिक आचरण का विरोध कर सकता हूँ और न ही तुम्हारी अनैतिक कमाई में हम गरीबों के शोषण के से प्राप्त तुम्हारी कमाई का हिस्सा माँगता हूँ। वह भिखारी साबित करना चाहता है कि धनाढ्य वर्ग का प्रतिनिधि वह व्यक्ति कुछ भी, जो धनवान व्यक्ति है, चाहे गरीब को कुछ दे या न दे, किंतु वह धनाढ्य व्यक्ति इस बात से आश्वस्त है कि वह मेरी प्रतियोगिता में नहीं है, वह मेरी प्रतियोगिता का हिस्सेदार नहीं है, वह मेरी प्रतियोगिता का प्रतिद्वंदी नहीं है। यहाँ पर एक कवि कहना चाह रहा है कि जिस तरह से हमें आज़ादी मिली है वह आज़ादी बिल्कुल भी गरीब लोगों के लिए नहीं है। इसके पश्चात हमारी जो कविता है एक सत्य, सत्य कविता। सत्य कविता में कवि ने महाभारत के पौराणिक पात्रों और संदर्भों के द्वारा जीवन में सत्य की महत्ता को स्पष्ट करना चाहा। अतीत की कथा का आधार लेकर उन्हें अपनी बात को प्रभावी ढंग से, अतीत का आधार लेकर कवि अपनी बात को प्रभावी ढंग से कहना चाह रहा है, यही इस कविता का प्रमाण है। युधिष्ठिर, विदुर व खांडवप्रस्थ, इंद्रप्रस्थ के द्वारा सत्य को, सत्य की महत्ता को ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य के साथ साथ प्रस्तुत करना यहाँ कवि का अभिष्ट है। जिस प्रकार समाज, जिस जिस समय और समाज में व्यक्ति या कवि जी रहा है उसमें सत्य की पहचान, उसकी पकड़ कर पाना इतनी मुश्किल हो जा रही है, यही कविता इसका प्रमाण है। सत्य कभी दिखता है, कभी हमारी आँखों से ओझल हो जाता है। आज सत्य का कोई स्थिर रूप नहीं है, आकार नहीं है, ना ही उसकी कोई पहचान है जो उसे स्थायी रूप से, उसको स्थायित्व प्रदान कर सके, उसे स्थायी बना सके। सत्य के प्रति जो हमारा संशय है, जो हमारी आ, आ, जानने की, सत्य को जानने की जो जिज्ञासा है, उसी का विस्तार होने के बावजूद वह हमारी आत्मा की आंतरिक शक्ति है। यह भी इस कविता का प्रमुख संदेश है। यह लाइन बहुत महत्वपूर्ण है।
सत्य का रूप वस्तु, स्थिति और घटनाओं और पात्रों के अनुसार बदलता रहता है। जो एक व्यक्ति के लिए सत्य है वह दूसरे के लिए शायद सत्य ना हो। बदलते हालात और मानवीय संबंधों को में हो रहे निरंतर परिवर्तनों से सत्य की पहचान और उसकी पकड़ मुश्किल हो, हो जाने से सामाजिक यथार्थ को कवि जिस तरह ऐतिहासिक पौराणिक घटनाओं द्वारा प्रस्तुत करने का प्रयास किया है वह प्रशंसनीय है। अब देखते हैं, हम कविता का पाठ कर लेते हैं हम। सत्य। जब हम सत्य को पुकारते हैं तो वह हमसे परे हटता जाता है, जैसे गुहारते हुए युधिष्ठिर के सामने से भागे थे विदुर और भी घने जंगलों में। सत्य जानना चाहता है कि उसके पीछे हम कितनी दूर तक भटक सकते हैं। कभी-कभी दिखता है सत्य और कभी ओझल हो जाता है और हम कहते रह जाते हैं कि रुको, यह हम हैं, जैसे धर्मराज के बार-बार दुहाई देने पर कि ठहरिए स्वामी विदुर, यह मैं हूँ आपका सेवक कुंती नंदन युधिष्ठिर। किंतु युधिष्ठिर जो विदुर हैं वे नहीं ठिठकते। यदि हम किसी तरह युधिष्ठिर जैसा संकल्प पा जाते हैं तो एक दिन पता नहीं क्या सोचकर रुक जाता है सत्य, लेकिन पलटकर सिर्फ खड़ा रह जाता है। वह दृढ़ निश्चय अपनी कहीं और दृष्टि से हमारी आंखों में देखता हुआ अंतिम बार देखता सा लगता है। वह हमें और उसमें से उसी का हल्का सा प्रकाश जैसा आकार समा जाता है हमें। जैसे शमी वृक्ष के तने से टिककर न पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेष देखा था अंतिम बार, और उनमें से उनका आलोक धीरे धीरे आगे बढ़कर मिल गया युधिष्ठिर में। सिर झुकाए निराश लौटे थे हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ बोला, कुछ नहीं बोला। हाँ, हमने उसके आकार से निकला यह प्रकाश पुंज देखा था, हम तक आता हुआ, वह हम में विलीन हुआ और हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया। हम कह सकते हैं न तो हमने कोई हम में कोई स्फुरण हुआ स्फुरण हुआ और न ही कोई ज्वर, किंतु शेष सारे जीवन हम सोचते रह जाते हैं, कैसे जाने कि सत्य का वह प्रतिबिंब हमारे हम में समाया या नहीं। हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमक उठता है, क्या वह उसी का छुअन है? जैसे विदुर कहना चाहते थे तो वही बता सकते थे। सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचे किए युधिष्ठिर ने खांडवप्रस्थ से इंद्रप्रस्थ लौटते हुए।
यहाँ पर कवि कविता के माध्यम से कहना चाहता है कि हम जब सत्य को जानना चाहते हैं तो वह हमसे सत्य दूर दूर हटता जाता हटता जाता जैसे जिस प्रकार महाभारत काल में युधिष्ठिर को पुकारने पर विदुर घने जंगलों की तरफ भागे ही जा रहे थे, विदुर के सामने ही, विदुर के समान ही सत्य <clears throat> यह जानना चाहता है कि हम उसके पीछे कितना भाग सकते हैं। वह कभी हम तो हमें दिखाई देता है और कभी हमारी दृष्टि से ओझल हो जाता है। हम सत्य को जब पुकारते हैं कि सत्य की यह हम ही हैं और हम वास्तव में सत्य को जानना चाहते हैं, जिस प्रकार की युधिष्ठिर के बार बार विदुर से आग्रह करने पर कि मैं हूँ आपका सेवक कुंती नंदन युधिष्ठिर युधिष्ठिर, किंतु विदुर नहीं रुकते हैं। विदुर के नहीं रुकने पर युधिष्ठिर लगातार उनका पीछा करते हुए भागते ही जाते हैं। यदि हम युधिष्ठिर के समान ही, यहाँ पर कवि कहता है कि यदि हम युधिष्ठिर के समान ही दृढ़ संकल्प होकर सत्य का पीछा करें तो एक समय बाद हमें हमारे सत्य से हमारा साक्षात्कार हो जाता है। विदुर को अंततः रुकना ही पड़ा। जिस प्रकार विदुर को अंततः ही रुकना ही पड़ा और वे पलटकर युधिष्ठिर की ओर देखने लग गए। शमी वृक्ष के तने से टिककर खड़े विदुर ने जैसे धर्मराज युधिष्ठिर को पहचानने का प्रयास किया, अंतिम बार उनको बिना पलक झपकाए देखा था, उसी प्रकार हम भी सत्य सत्य हमसे बिना पलक झपकाए हमें देखता है। और एकाएक युधिष्ठिर ने देखा कि विदुर का जो तेज है युधिष्ठिर के अंदर समा गया। युधिष्ठिर उस प्रकाश पुंज से संपन्न होकर सिर झुकाए लौट आए, क्योंकि विदुर ने उनसे कुछ नहीं कहा था, बस अपना तेज प्रकाश पुंज उन्हें सौंप दिया। इसी प्रकार दृढ़ निश्चय के बल पर हम सत्य को जान तो लेते हैं, किंतु सत्य से हमारा वार्तालाप नहीं हो पाता है। हम सत्य से साक्षात्कार तो कर लेते हैं, किंतु हम उसके बारे में जान नहीं पाते उन कि सच में हमें सत्य की प्राप्ति हुई है या नहीं। न तो हमें कोई शरीर में स्फुरन होता है, न ही कोई हमें ताप की अनुभूति होती है। हम जीवन भर सोचते रहते हैं कि वास्तव में हमने सत्य हमें में समाया नहीं। हमारी आत्मा में कभी-कभी जो आलोक चमक चमकता है तो हम प्रश्न करते हैं कि क्या यही सत्य है? तो वास्तव में सत्य तो स्वयं सत्य ही बता सकता है। खांडवप्रस्थ से इंद्रप्रस्थ सिर सहित अपने मुकुट को झुकाकर लौटते हुए युधिष्ठिर शायद यही सोचते रहते सोच रहे थे कि विदुर चाहते तो उनके प्रश्नों का उत्तर दे सकते थे, परंतु उन्होंने ऐसा न कर कर अपना तेजपुंज मुझे दे दिया। तो इस इस तरह कवि कहता है कि हमें सत्य को खुद जानना होगा, सत्य से हमें स्वयं प्रश्न करना होगा, स्वयं प्रश्नों का उत्तर हमें स्वयं ही खोज खोजना होगा।
अब हम इसके शब्दार्थों की तरफ चलते हैं। हमारी जो कविता थी एक कम, उसके जो कठिन शब्दार्थ हैं उसे देखते हैं। आश्रित, किसी के सहारे से, निर्लज, लज्जा रहित, बेशर्म, निराकांक्षी, इच्छा रहित, जिसे किसी चीज की इच्छा ना हो, प्रतिद्वंदी, विपक्षी, शत्रु या विरोधी, निश्चित, चिंता रहित, बेफिक्र, प्रकाश पुंज, रोशनी का एक समूह, प्रकाश एक घेरा। अब कविता है सत्य, उसका जो कठिन शब्दार्थ हैं, गुहारते हुए, गुहार लगाते हुए, दृढ़ निश्चय, दृढ़ निश्चय करने वाला, निर्निमेष, बिना पलक झपकाए, स्फुरण, कपकपी। तो आज हमने विष्णु खरे जी के बारे में, उनके जीवन परिचय तथा उनके प्रमुख रचनाओं के, उनके द्वारा उनको दिए गए सम्मान तथा उनकी दो कविताएं एक कम तथा सत्य के बारे में हमने आज अध्ययन किया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों पर मित्रों को शेयर कीजिए ताकि वो उनका लाभ ले सकें। धन्यवाद।